नमस्कार देश और दूर्या की ख़बरों में आपको बहुत बहुत स्वागत मैं हूँ आपके साथ मरूरा सकते हैं बात सबसे पहले पडोसी मुल्क बंगलादेश की करते हैं जहां पर तक्ता पलट के बाद दिशारे पर हिंदू मंदिर आ गए हैं इसकौन ने मंदिरों में तोडफोर का वीडियो जारी किया है इसकौन का दावा है कि कई मंदिरों में आग लगा दी गई आपको बता दे कि मंदिरों पर हमले तेज हो गए है जब से तक्ता पलट हुआ है बागलादेश में हिंसा की आग में जुलस रहा है ये देश तक्ता परक के बाद हिंदू मंदिर भी उपद्रव्यों के प्रदशन कारियों के निशाने पड़ा गए है इसकौन नहीं है देखिए मंदिरों में तोड़ पोड का वीडियो भी जारी किया है इस कौन जो की मंदिर है उसका दावा है कि कई मंदिरों को आग के हवाले प्रदर्शन कारियों ने कर दिया है आपको बदा रिकिए हलाकी लगातार दिल्ली में भी हलचल तेज है सब्दली बैट्रक भी खुद ब्रीफिंग देते हुए नजर आए है इस कौन का दावा कि बंग्दादेश में तक्ता पलट के बाद हिंदू मंदिरों को रिशाना बनाया जा रहा है तोरफोर्ड की जा रही है और ये दावा पेश करती है इस कौन ने वीडियो भी जारी किया है कई मंदिरों को बताय ज़रा आग लगा दी गई तस्वीरें अंदर की आपको मंदिर की नजर आ रही है जहाँ पर देखिए भगवान की मोटी बीचे पड़ी हुई है तोरफोर्ड की गई है ये मंदिर के अंदर का नजारा है और ऐसा माना जारे की ये जो वीडियो है ये इस कौन की तरफ से जारी किया गया है ये दावा पेश किया गया है इस कौन की तरफ से जिसमें मंदिर के अंदर की तस्वीरें आपको नजर आ रही है कई मंदिरों को उद्रवी प्रदर्शनकारी निशाना बना रहे हैं आपको मतारे कि हिंसा की आग में जुलस रहा है बंगलादेश इस वक्त सड़कों पर हिंसा हो रही है संसद में लूट पार्ट, प्यम अवासपन लूट पार्ट, आज़णी और इन सब के बीच में मंदिरों को भी प्रदर्शनकारी निशाना बना रहे है तो बंगलादेश में कई जगों पर हिंदू समुदाय को भी निशाना बनाए गया है आवामी लीक से जुड़े दो हिंदू निताओं की आत्या कर दी गई है विरोध प्रदर्शन के दौरान हिंदू के घरों और मंदिरों को भी हमले हो रहे है विश्चेश डूप से स्कौन और काली मंदिर को भी निशाना बनाए गया है हर्दन रॉय नामक हिंदू पार्शत को रधबुर में मारे डालने की भी खबर है यनि कि उसे मार दिया गया है बता जा रहा है कि बहा हिंसा की आडं में हिंदू पद्टधकार की भी हटश्ळा हुई है राय गंज प्रे स्कलब को घेर कर प्रदर्शन कारियो ने पत्टकार पदित कुमार भामिक को मार डाला तो ब्रवी किस तरीके से खून के प्यासे हो गए है सड़को पडाग जनी हो रही है इंसा हो रही है इन सब के बीच में आपको बदा ले कि हिंदू समधाय को भी निशाना बनाय जा रहा है बादनी लीक से दुड़े दो हिंदू वेताओं के हत्या कर दी गई दुर्यों प्रजशन के दौराण हिंदू के घर को निशाना बनाय जा रहा है मंदिरों में तोट पोड की जा रही है इस कौन और काली मंदिर को निशाना बनाने से ठूक नहीं रहे प्रदर्शनकारियों द्रभी हरधन रोय नामक हिंदू जहांपता सीराफ के सामने है पार्शत को रंगपुर में मार डाला गया बताजरे कि वहाँ पर हिंसा क्यार में हिंदू पत्रकार की भी हत्या कर दी गए राई गंज प्रेस क्लफ को घेर कर पत्रशनकारियों ने पत्कारपदी कुमार को मा डाला है माइनार्टीज की जिंदगी वहाँ खत्रे में हैं मैं समयता हूँ भारत सरकार को सबी स्टेप्स लेने चाहिए ताकि जो माइनार्टीज हैं उन पर हमले हो रहे हैं उनको बचाया जाए और वहां की फौज हालात को जल्दी से जल्दी अंडर कंट्रोल लाने की कोशिश करे और न्यूआक तो पहुंच चुकी है बंगलादेश में विद्रो की आग उसकी आग नीयूआक तक बहुत चुकी है नीयूआक ने बंगलादेश वारी जूता वस पर हमला कर दिया गया कारियों ने मुजिब और रहमान की तस्वीर को बंगलादेश में ने जंजर आ रहा है कुछ इसी तरह के तस्वीर है ये विद्रो की आग यॉक तक पहुंच चुकी है बंगलादेश बाड़िश दूतावास यॉक पे जहाँ पर हमला क्या गया प्रतश्विट कार्यू की तरफ से और उसके बाद मुजीव और रह्मान की तस्वीर को हटा डाला तो बंगलादेश में शेख हसीना के स्तिफ़े के बाद लगातार हालात बदल रहे हैं और नए प्रधान मंत्री को चुने की कवायाद भी तेज हो गई है उदर दूसरी तरफ आज भारत में भी इस मुद्धे पर बड़ी हलचल दिखाए दी के सरकान आस सभी दलो की बैठक बुलाई जिसमें बंगलादेश की मुद्धे पर चर्चा की गए रणनीती बनाए गए तमाम विपक्ष के बड़े नेता आपको तस्वीरों में नजर आ रहे हैं कैबिरेट मिनिस्टर आपको नजर आ रहे हैं जसमें ब्रीफिंग दी गई विरेश मंतिया जशंकर की तरफ से बताया गया है कि सभी भार्तिये बंगलादेश के अंदर सुरक्षित है ये बड़ी चानकारी निकल कर आई सातिरों ने बताये कि 8,000 चात्र की वापसी भी हो चुकी है 12,000 से 13,000 भार्तिये हालाकी फसे हुए हैं बंगलादेश में बैटक में राहूल गांदी ने बंगलादेश के मुद्ध पर सवाल पूछा राहूल गांदी ने कहा कि तकता पलट के पीछे क्या विरेशी ताकत का हाथ है तो विरेश मंतिरी ने कहा कि एक पाकिस्तानी राज़दूर्ट में प्रोफाइल कोसो बदला अभी कहना पाजी होगी शेख हसीना पर भी अभी पैसला नहीं लिया गया है लेकिन पैनी नजर हालात पर बंगलादेश में बदल रहे पल पल के हालातों को लेकर नजर बनाई हुई है विरेश मंत्रिय जर्शंकर और सब दली बैठक में खोद उनोंने जानकारे दी कि सभी भात ये स सुरक्षित है आठ हजार चात्रों की वापसी तक हो चुकी है महिशेख हसीना को भारच वोड़े वाला विमान लोट गया है हिंडरन एयरवेस से वापस बंगलादेश लोटा है विमान सुभा नौ बजे विमान एयरपोर्ट से उरान भरी एयरपोर्स C-130J विमान में सेना के साथ अधिकारी लोटे है आठको बदाने की गाज़ जबान हिंडरन एयरवेस में स्वक्ष शेख हसीना सुरक्षित है और जब तक उन्हें कोई देश संरक्षन नहीं देगा तब तक भारत में रहेंगी शेख हसीना को जो भारत कोने वाला विमान था वो लोट गया है वापस बंगलादेश तस्वीरे आपके सामने हैं हिंडन एयरवेस से वापस ये विमान लोटा है सुभा नौ बजे विमान ने एयरपोर्ट से उरान भरी थी एयरपोर्स C-13J विमान में स हसीना के साथ अधिकारी भी लोटे हैं तो शेख हसीना को सुरक्षित छोड़ने के बाद अब विमान बंगलादेश वापस जौट चुगा है तो बंगलादेश में हुए सत्ता परिवर्टन के बाद बंगलादेश के प्रिदान मंती शेख हसीना कल देश शाम गाजयबाद के हिंदन एयरवेस से पहुँच गई थी इसके बाद से उन्हें हिंद एयरवेस के सेफ हाउस में रखा गया है यह उसके तस्वीरे हैं जब कल शाम को शेख हसीना हिंदन के एयरवेस पर पहुँची गाजयबाद में पहुँची और इस वक्त बताया जा रहा है कि एयरवेस के सेफ हाउस में वो मौझूद है वो तब तक यहां पर रहेंगी जब तक उन्हें कोई दूसरा मुल्क दूसरा देश सनक्षण नहीं देता लंदन, फिल्लेंड या फिर स्विजलेंड जाने की उनकी जानकारी मिल रही है यह वही जगह आपको दिखा रहे हिंदन एयरवेस जो की गाजयबाद में है वहाँ पर कल शाम उनका विमान लैंड करता हुआ नजर आया और इस वक्त वो एयरवेस के सेफ हाउस में है बांगला बेस में आरक्षन को लेकर हुआ दौवाल के बाद जहां एको सक्ता पल्ट गई वहीं दूसरी ओर शेख हसीना जो की वहां की पधान मंत्री थी कल देर रात यहीं पर हिंदन एयरवेस पर आई थी यहीं पर उनका विमान था यहां पर लैंड हुआ था और वहां से बांगलादेश से बांगले के बाद उससी पार यहीं पर रुकी थी अज सुबह की वरम बात कहें को सुबह उनके यहां नाश्टा किया है उनको सेफ हाउज में यहां रखा गया है बताए यह भी जा रहा है अगर सुत्रों की माने तो संभर्त है आज शाम तक वो अपनी बेटी के पास बिल्ली जो रहती है उनके पास भी जा सकती है अमने प्राणा नीज जिटेंगे पर देश उद्धर भारत बंगलनेश बॉड़र पर हाई अलट जारी कर दिया गया है बंगलनेश में पनपे हालात के मदिने अब बीएसेफ ने बॉड़र पर जवानों की संख्या बढ़ा दी है डीजी बीएस अब दलजी चोगली भी परशिब बंगाल में वह जून है और सुरक्षा को लेकर बड़ी बैटक की है आज वो भारत बंगलनेश बॉड़र का दौरा भी कर सकते हैं सूत्रों के मदाविक अभी भारत बंगलनेश सीमा पर इस्तिती पूरी तरह से समान है लेकिन घुसपैट के आशंका के चलते बॉड़र पर हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है हाला कि इस वक्त सीमा पर इस्तिती सामान है सूत्रों के मुदाविक बंगलनेश बॉड़र का दौरा भी आज कर सकते हैं बियसेफ बीजी दलजी चौधरी जो की इस वक्त पर श्यम बंगाल में मौझूद है तो बंगाल का वो इलाका जो की सासा ये चार्ट जो आपको बताने की स्टेथ हैं ये बंगलनेश के साथ बॉड़र श्यर करते हैं और लहाजा यहां पस्तुरक्षा बढ़ा दी गई है तो शेक हसीना ने पियप पस से स्तीपा दे दिया और उन्होंने बंगलादेश भी छोड़ दिया और अब सवाल है कि आगे क्या होगा क्योंकि बंगलादेश अभी भी अशांत है वहां लोग अभी भी प्रदर्शन कर रहे हैं और चारो तरफ हाहा काल मचा हुआ है आपको रिपोर्ट दिखाते हैं कि वहां इस वक्त हालाद कैसे है पहला हथोड़ा बांगलादेश के जनत बंग बंधु की मूर्तिबर दूसरा हथोड़ा बांगलादेश के लोगतंत्र पर तीसरा हथोड़ा बांगलादेश की समूल विवस्था पर चौथा हथोड़ा शेख हसीना सरकार पर तस्वीरे हिला देने वाली है बांगलादेश के तिरपन सालों के इतिहास में ऐसा कभी नहीं हुआ राजधानी ढाका को खूब दिया थे हजारों की तादाद में लोग सलकों पर उतर हैं हिंसा का तांडो जारी है आर्मी बंदूग ताने खड़ी है दूसरी और अवाम मुठी बांधे नारे बुलंद कर रही है बोलियों की विसाथ बिच रही है अब तक तीन सो लाशें गिर चुकी है हजारों लोग जत्मी हो चुके है पुलिस के सारन और एंबुलेंस के शोर से धाका भूंज रहा है जो विद्रोही हैं वो तो जान हथेली पर उठाए घूम रहे है लेकिन जो आम लोग हैं घरों में दुपके हैं सहमे हो है देश का क्या हो मुल्क को इस धदटी आग से कौन बचाएं बांगलादेश उनमाद की आँधी में तिनकैसा बिखर रहा है बांगलादेश पहले इड़ दर इड़ तूटा अब दीवार दर दीवार ठह रहा है प्रधान मंत्री शेख हसीना के आपास गणभवन में हजारों की भीड भुस गए बेडरूम तक पर कबजा जमा लिया हिंसा को देखकर शेख हसीना भाशन रेकॉर्ड करना चाहती थी लेकिन उन्हें ऐसा करने का मौका तक नहीं मिला बांगलादेश के पीम हाउस के बेडरूम में प्रधर्शनकारी को आराम फरमाते देखा जा सकता है प्रधर्शनकारी को पीम हाउस के लॉन में भी टहलते देखा जा सकता है भीड ने ग्रेमंत्री अजदू जमन खान के घर को भी आग के हवाले कर दिया शेख हसीना की पार्टी अवामी लीग के दफ्तर में गुसाई भीड ने आग लगा दिया। खोन, जट, लाशे और मातम के बीच देश की कमान आर्मी ने सम्हाल ली है। आप कह सकते हैं कि बांगलादेश में तख्ता पलट हो चुगा है। चीफ आफ आर्मी स्टाफ वकार उस जमान में एलान कर दिया है कि वो सब सम्हाल लेंगे। शेकाना आमरा शिद्धान दुनियाची जे आप्टा इंटरीम गवब्मेंट आमरा पॉन कर दोूं। एब इंटरीम गवब्मेंट अर्माद्धों में एदेशेर शमस्तु कार्जु कॉलाब चुल दे। क्यूं बांगलादेश में लग गई बर्बादी की आठ। कैसे तबाह हो गई शेक हसीना की सरकार। भीड ने क्यूं उखाडफे की चुनी हुई सरकार। और सबसे बड़ा सवाल की बांगलादेश की कमान अब किस के हाद। आपको पॉनिंग बांगलादेश की हर एक डीटेल दिखाएंगे। आपको बताएंगे कि कैसे शेक हसीना के खिलाब भड़की भीड ने कानून को अपने हाथों में लेकर देश को जला डालने की कसम खाई। लेकिन उसके पहले तस्वीरें जो बांगलादेश के अंधकार मैं भविश की गवाही है। प्रदर्शन कारियों ने कई एहम रास्तों पर भी कपजा कर लिया है। इंटरनेट को पूरी तरह से बंद कर दिया गया है। देश दुन्या की खबरें आपको दिखाते रहेंगे लेकिन राजिस्थान विदासभा से बड़ी कवर आ रही है। भी नहीं बोला। तो लगातार शंकरों शंकरों के नारे बाजी करते हुए कॉंग्रेस के बिनाक लजर आए हैं। तो लगातार हंगामा चल रहा है, नारे बाजी हो रही है। और एक बाप फिर बात बांगलादेश की करते हैं चुकि तकता पलत के दोरान कई हिंसक घटनाओं के बीच। ततर्शन कारियों ने बांगलादेश ट्रिकेट टीम के पूर कप्तार मश्रफे मुर्तजा की घर पर भी आग लगा दी। पलत के लिए सबस्यादा माचों के एक अप्तानी पहने का भी रिकोच है। बाड़ी फसल बार की वज़े से बरबाद हो गई तस्वीरे आपके सामने जहाँ पर रस्क्यू आपरेशन किया जा रहा है और मारगों को खोलने का काम किया जा रहा है। लाहल स्पिती इलाका जहाँ पर तेज वारिश और बार के बार एक पुल बह गया। ये पुल ही था जो की संजीवनी का काम करता था गाओं वाले के लिए वो मुख्यमात के जरिये होस्पिटल जा पाते थे, कॉलिज स्कूल जा पाते थे, लेकिन अब यहाँ पर कई गाओं का संपर्क इस पुल के भेजाने की वज़े से कर दिया है। उदर बिहार के गुपाल गंच में भी सुबा से लगातार बारिश हो रही है। जाजा मरीजों को तिमारदार गोधी में लेकर बहाँ निकले। उदर उतरकाशी से भी खबर है, यहाँ पर गंगोती नैशनल हाइवे बंद हो गया है। नेताला के पास पहाड़ी से मलवा आया है और यही वज़े है कि सड़क पूरी तरह से बंद हो गई है। बियारो की टीम सड़क को खोलने में जुटी हुई है। तस्वीर आपके सामने मैदान से रेकर पहार तक हाहा कार मूसदार बारिश के बाद गंगोती नैशनल हाइवे हैं। यह बंद हो चुका है। निताला के पास पाड़ी से भर भरा कर मलवा गिर गया और अब बियारो की टीम पहुची है जोकि सड़क को खोलने का काम कर रहे है। महराश के नासिक से बड़ी काबर है जापत दिन दहारे महिला की चेल लेकर बदमाश फरार हो गए। कि जरिये ये तस्वीर अब लोगों के सामने आई है लेकिन ये तस्वीर पुलिस पर पिछासन पर सवाल भी खड़े करी है। महिला जो है अराम से खड़ी हुई है लेकिन अचानक बदमाश आता है और उसकी गले पे जबड़ता वाह तक चेंच खीच कर फरार हो गाता है। महिला कुछ देर तक उसकी पीछे में दौड़े लेकिन तब तक वो बदमाश ठाग निकला। MPK इन दौर में कानून विवस्ता दम तोड़ रहे है। कानून की रखवाली करने वाले निताओं के दबाब में इतने लाचार हो गए हैं कि कहते हैं कि मुझे गोली मार दो सोजी जहां पुलिस वाला इतना मजबूर हो वहां आम जनता का क्या हलोगा। आगे पुलिस वाले मजबूर और लाचार हो गए हैं। ब्यूरो रिपोर्ट न्यूज एटी। जबकि रेस्लिंग में महिला पहलवान विरेश पोगाट अखारे में दाव पेश लगाएंगे। ओधर टेबल जैनिस में भारती पुरस टीम चीन के खिलाब प्री क्वाटर फार्नल खेलेगी। बात अथलेट्स की करे तो महिलाओं की 400 मीटर रेपचेज में भारत की पहल अपना दम दिखाएंगे। पेरेश ओलंबिक में भारत ने अब तक तीन कास मेडल जीत लिए हैं। ये तीनों मेडल शूटिंग में मिले हैं। तो आज खिलो के महाकुम पेरेश ओलंबिक से कई उबीदे हैं। भारत के लिए खास दिन, बड़ा दिन। चुकि कई ऐसे मुकाबले हैं जहाँ पर उमीद ये हैं कि आज मेडल भारत को मिल सकता है। होकी टीम आज सेमी फार्नल माच खेलेगी। इसके साथ साथ जैबलिन इंट्रो इवेंट में नीरस चोपडा सभी की निगाउन पर हैं। मैदान में आज वो तरने वाले हैं। कच्चा घर गिर गया जिसमें बैठी बक्रियों की मौत हो गई। जिसे पशुपालक परिशान है। भडियाडा, राजम थाई, सम, मोहनगर, रामगर सहीद, दरजनो, ग्रामिन, शेत्रों में बरसाती पानी जमा हो गया। कई जगों पर तालाप तूट गए हैं। कई का देश और दुनिया में आज के लिए इतना ही, आगे देखिए, बारोरा रिस्तान, नवसकार।